सो हेलो गाइज, आज हमारे पास है redmi की तरफ से आने वाला redmi smart band pro, जो कि रिसेंटली ही अभी लॉन्च किया भाई। और ये जो स्मार्ट बैंड है भाई काफ़ी अमेजिंग लुक के साथ में आया है इस बार, और काफ़ी सारे अमेजिंग फीचर्स हैं। तो आज इस वीडियो में यार हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग देखेंगे और इसके डिटेल रिव्यू के बारे में भी जानेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले स्पेसिफिकेशंस की बात कर लें तो यहाँ पर 3.73 centimetre crisp and clear full AMOLED display है। ये काफ़ी सही चीज़ भाई मुझे लगी। फुल AMOLED display जो होता है भाई, उसमें आप लोग यार सन में बाहर भी जाते हो भाई तो आपकी जो स्क्रीन है वो क्लियर आपको देखने को मिलती है, तो ये मुझे काफ़ी सही लगता है। उसके बाद यहाँ पर SpO₂ monitoring का भी ऑप्शंस है, साथ ही साथ यहाँ पर 100 प्लस एक्सरसाइज मोड्स भी है और 2 वीक लॉन्ग battery life है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बॉक्स के ऊपर में जो है वो मेंशन किया हुआ है। तो battery life कितनी चलेगी उसके बारे में तो यूज करने के बाद एक रिव्यू डिटेल में बता दूंगा, तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा। चलिए चलते हैं बॉक्स के पीछे साइड में। तो यहाँ पर जो है आपको बॉक्स पे प्रोडक्ट का नेम लिखा हुआ है और सारा कुछ जो है वो मेंशन किया गया है। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो स्मार्ट बैंड है यार काफ़ी अमेजिंग मुझे लग रहा है। चलिए इसे जो है हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर sleep tracking, always on heart monitoring rates, magnetic charging और 5 ATM water resistant suitable for swimming, ये सारा कुछ भी यहाँ पर जो है वो मेंशन किया गया है। तो हम लोग इसे यार फटाफट से जो है वो अनबॉक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर यार इसे मैंने जो है ओपन कर लिया था, लेकिन आप लोगों के लिए भाई एक बार फिर से ओपन कर देता हूँ। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से बॉक्स है, ठीक है। अब ये जो है भाई ये देख लो, यहाँ पर सबसे पहले यहाँ पर हम लोगों को मिल जाता है भाई स्मार्ट बैंड। साइड की ओर में भाई यहाँ पर जो है ये चार्जर मिल जाता है, जो कि कंपनी बोलती है भाई मैग्नेटिक चार्जर, और ये सच में मैग्नेटिक है भाई। काफ़ी अमेजिंग लुक है, नए लुक के साथ में आया है, ये सही लगा मुझे भाई। साथ ही साथ यहाँ पर कुछ जो है वो यूज़र मैनुअल्स गाइड है, तो इसे भी आप लोग यार देख सकते हो। इंग्लिश में ये है तो आप लोग यार पढ़ सकते हो कैसे यूज़ करना है, किस तरीके से स्कैन वगैरह करना है, वो सारा कुछ यहाँ पर जो है वो मेंशन किया गया है। तो इसे भी रख देते हैं साइड में। अब आते हैं हमारे बैंड की तरफ। तो ये है हमारा redmi smart band pro। अब ये जो स्मार्ट बैंड pro है भाई काफ़ी अमेजिंग लुक लग रहा है भाई। पीछे की ओर आप लोगों को चार्जिंग मिल जाता है, देख सकते हो। और इसका जो ये है भाई स्ट्रिप्स काफ़ी सही मुझे लग रहे हैं रबर के साथ में भाई। और यहाँ पर redmi लिखा हुआ है, बाकी सारे कुछ मेंशन किया हुआ है। यहाँ पर जो है ये आपका चार्जिंग पॉइंट है भाई, यहाँ पर आप लोग चार्जिंग कर सकते हो, तो काफ़ी सही है। चलिए अब इसे जो है हम अपने फ़ोन के साथ में पेयर कर लेते हैं। लुक वाइज यार मुझे काफ़ी सही लग रहा, तो चलिए इसे फ़ोन के साथ में हम लोग पेयर। यहाँ पर जो है हमने अपने स्मार्ट बैंड को जो है वो कनेक्ट कर लिया है पूरी तरीके से, देख सकते हैं अपने फ़ोन से। और यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है, मैं इसे डन कर लेता हूँ। तो हमारा जो है ये स्मार्ट बैंड कनेक्ट हो चुका है। तो चलिए इसे रख देते हैं साइड में। अब आते हैं यहाँ स्मार्ट बैंड की तरफ। तो ये जो स्मार्ट बैंड है आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर 75% की बैटरी देखने को आपको मिल जा रही है भाई। मैं यहाँ पर दिखा देता हूँ, 75% बैटरी है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, जैसे कि वर्कआउट मोड वगैरह है, ठीक है, और एक्टिविटी है। और यहाँ पर आपका जो है एक्टिविटी के रिकॉर्ड्स वगैरह रहते हैं, स्टेटस, हार्ट रेट और SpO₂, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम लोग आते हैं यार वर्कआउट की तरफ। तो वर्कआउट में काफ़ी सारे मोड्स है, outdoor running mode, walking mode, treadmills, इन सबको यार आप स्टार्ट कर सकते हो। और ये जो वॉच है भाई, ये जो स्मार्ट बैंड है भाई, ये AMOLED display के साथ में आता है। तो अगर आपने एक बार भाई AMOLED display वाला यूज़ कर लिया ना, फिर आपको जो है नॉर्मल कोई भी स्मार्ट बैंड के ऊपर में यार शिफ्ट करने में काफ़ी दिक्कतें आएंगी, क्योंकि एक बार आपने अगर इस AMOLED display को यूज़ कर लिया तो सच में भाई आप इसके फ़ैन हो जाओगे, क्योंकि AMOLED जो डिस्प्ले होता है वो काफ़ी अमेजिंग होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो इसकी स्क्रीन काफ़ी इंटरेस्टिंग है। Sleep mode, stress mode, breathing, cycles, weather, music, camera, alarm, stop watch और नोटिफिकेशंस, फाइंड माई फ़ोन्स वगैरह, ये सारा कुछ इसमें है। फॉर एग्जांपल that मुझे अपने फ़ोन को ढूंढना है तो मैं यहाँ पर फाइंड माई फाइंड फ़ोन पर क्लिक करूँगा तो मेरा फ़ोन अगर कनेक्टेड है भाई तो यहाँ पर जो है ये मिल जाएगा। सर्च देख सकते हैं यहाँ पर जो है वो बजने लगा मेरा फ़ोन, और यहाँ पर जो नोटिफिकेशंस मिल जाते हैं, फ्लैश लाइट वगैरह। सेटिंग के अंदर में अगर हम लोग जाते हैं तो यहाँ पर बैंड डिस्प्ले का ऑप्शन है। यहाँ पर आप काफ़ी सारे डिस्प्ले को जो है वो चेंज कर सकते हैं और ऑनलाइन भी आप काफ़ी सारे डिस्प्ले को जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। ब्राइटनेस का जो है वो ऑटो एडजस्ट के ऊपर में है, आप अपने नीड के अकॉर्डिंग भी इसे जो है लेवल फोर तक जा सकते हैं। यहाँ पर लेवल फोर, लेवल फाइव, तो यहाँ पर लेवल फाइव तक है तो ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो है आपका वर्कआउट का भी ऑप्शन है, रनिंग auto detect वगैरह कर लेगा, तो इसे आप ऑन रख सकते हो। पिन, ब्लूटूथ, डिस्प्ले के अंदर में अगर आप जाते हो तो ऑटो लॉक आफ्टर फाइव सेकंड्स है, तो यहाँ पर मैं ट्वेंटी सेकंड कर देता हूँ, तो इससे जो है वो ट्वेंटी सेकंड के बाद आपका डिस्प्ले जो है जाएगा भाई। और यहाँ पर always on display है। अब ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है यार, कहीं पर भी आप हो और बार बार आपको घड़ी नहीं देखना है, मतलब कोई आपको घड़ी देखते हुए नोटिस ना करे, तो उसके लिए भाई आप जो है always on display कर लो। और अगर कहीं आप स्कूल वगैरह में हो या कॉलेज वगैरह में भी हो तो यहाँ पर जो है ये आपको टाइम जो है वो शो कर देगा, मतलब आपको जो है बार बार देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपका हाथ ऐसे भी रखा हुआ है भाई तो always on display पर जो है वो टाइमिंग वगैरह आती रहेगी। यहाँ पर कवर टू स्लिप का भी ऑप्शन है कि अगर कवर हो गया तो भाई स्लिप मोड ऑन है यहाँ पर। तो always on display में एक चीज़ ध्यान रखना भाई, बैटरी जो है थोड़ी सी ज़्यादा जाएगी। वाइब्रेशंस जो है वहाँ पर डिफ़ॉल्ट है, आप इसे स्ट्रॉन्ग या थोड़ा कम भी रख सकते हो। बैंड के बारे में भी यहाँ पर सारा कुछ दिया हुआ है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। यहाँ पर नोटिफिकेशंस के अंदर में आपके फ़ोन में जो भी नोटिफिकेशंस वगैरह आएंगे वो सब भी है, यहाँ से आप अलार्म वगैरह लगा सकते हो। साइकिल मोड वगैरह कर रहे हो तो वो भी सही है भाई। चलिए मैं यहाँ पर हार्ट रेट वगैरह जो है वो आपको जो है दिखा देता हूँ। उससे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर जो है आप लोगों को एक चार्जिंग केबल मिल जाता है और ये जो है मैग्नेटिक है भाई, मैग्नेटिक डॉक की तरह काम करता है। यहाँ पर देखो ये चिपक गया इसके अंदर में पूरी तरीके से भाई, गिरेगा नहीं, चिपका हुआ ही रहेगा। तो इसे आप जो है चार्जर के साथ में कनेक्ट करके अपने एम आई बैंड को जो है भाई वो चार्ज कर सकते हो। तो चलिए इसे जो है वो हम लोग यार पहन लेते हैं। अब ये जो स्मार्ट बैंड है यार इसे मैंने पहन लिया है और थोड़ा सा टाइट करके पहनना पड़ता है इसे। यहाँ पर जो है हार्ट रेट मॉनिटर का ऑप्शन है, मैं ऊपर से स्लाइड करूंगा और यहाँ पर मेजर पर क्लिक करूंगा तो ये जो है मेरे हार्ट बीट को जो है वो मेजर कर लेगा। मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखा देता हूँ।
ये जो है मेरे हार्ट बीट को जो है वो मेज़र कर रहा है और यहाँ पर जो है वो कितना एक्यूरेट आता है वो देख लेते हैं एक्चुअल में। तो थोड़ा सा यार ये डिटेक्ट करने में टाइम लेता है और आपका जो है वो मेज़र हो जाएगा हार्ट बीट। तो देख सकते हैं 80 बीपीएम यहाँ पर शो कर रहा है। साथ ही साथ यहाँ पर जो है आप लोग SpO₂ को भी जो है वो मेज़र कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने मेज़र कर लिया तो यहाँ पर SpO₂ को भी आप लोग यार मेज़र कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी अमेजिंग सा लुक लग रहा है भाई डिस्प्ले पर, काफ़ी यूनिक सा जो है वो लोगो और जो पिक्चर्स है वो काफ़ी यार मतलब पंची कलर में आते हैं। AMOLED display का यही एक फ़ायदा है यार कि जो कलर्स हैं वो काफ़ी इंटरेस्टिंग नज़र आते हैं। तो मुझे यार स्पेशली ये काफ़ी सही लगता है AMOLED display. आप लोगों को कैसा लगा AMOLED display नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और बहुत सारे भी बैंड्स आते हैं लेकिन AMOLED display के साथ बहुत कम आते हैं और always on display सभी बैंड के अंदर में यार लगभग नहीं रहता है। तो ये जो बैंड है आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाले हैं। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, तो आप लोग चेकआउट एक बार कर सकते हो। प्राइसिंग की अगर बात कर लें तो ये आपको 3500 के अंदर में मिल जाता है। मुझे भी यार अमेजोन पर 3500 के अंदर में मिल गया था और मैं इससे पहले भी एम आई का ही बैंड यूज़ कर रहा था यार, तो ये वाला बैंड मैंने ऑर्डर किया। अब देखते हैं इस बैंड का रिव्यू कैसा रहता है। तो यहाँ पर यार ये 99% हो चुका है, देख सकते हैं। इस पर जो है ये 99% जो है ये यहाँ पर दिखा रहा है भाई, हाईएस्ट 99%। तो ये काफ़ी सही है भाई। यहाँ पर स्लीप मोड, स्ट्रेस मोड और भी काफ़ी सारे मोड्स हैं। इधर आप लोग स्लाइड करते हो तो टॉर्च, अलार्म, DND modes और भी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो आपको देखने को मिल जाती हैं। इधर आप लोग स्लाइड करते हो तो स्टे ऑन ट्रैक्स, कितनी कैलोरी वगैरह बर्न की है वो सारा कुछ वर्कआउट वगैरह का, और साथ ही साथ यहाँ पर जो है वो टेम्परेचर्स भी आपको दिखा देगा कि यहाँ का आपके टेम्परेचर्स वो कितना है और कौन से जगह पर, जैसे मैं यार अभी भागलपुर में हूँ तो यहाँ पर वही शो कर रहा है यार भागलपुर। तो ये सारा यार काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता है मुझे ये सब फीचर्स इसके अंदर में। तो आप लोगों को कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और इसके ऊपर में अगर डिटेल में भाई रिव्यू चाहिए ना तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। मैं इसे यार वन वीक अप्रॉक्स यूज़ करके जो है आप लोगों के लिए एक रिव्यू बता दूंगा। यहाँ पर जो बैटरी की बात होती है भाई कि वो जो है टू वीक्स का बैटरी बैकअप दे देता है फुल चार्ज होने के बाद, लेकिन ये डिपेंड करता है भाई आपके यूसेज पर कि आपका जो है वो बैंड का यूसेज क्या क्या है, कितनी सारी चीज़ें आप बैंड के अंदर में यूज़ करते हो, तो उसके ऊपर में डिपेंड करेगा। और always on display अगर आपका ऑन है तो उसमें थोड़ी सी जो बैटरी है वो ज़्यादा कंज्यूम होगी। I hope दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कोई क्वेश्चन होगा तो नीचे कमेंट सेक्शन में डेफिनेटली कीजिएगा। मिलते हैं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।